satyam shivam sundaram 1978 की भारतीय हिंदी भाषा की रोमांटिक ड्रामा फिल्म है, जिसका निर्माण और निर्देशन राज कपूर ने किया और जैनेन्द्र जैन ने लिखा, जिसमें शशि कपूर और जीनत अमान ने अभिनय किया। फिल्म का मूल साउंड ट्रैक लक्ष्मीकांत प्यारेलाल द्वारा रचित था। कहानी एक ऐसे गांव में सेट की गई है जहां रूपा अपने पिता गांव के पुजारी के साथ रहती है। बचपन में रूपा के चेहरे और गर्दन का दाहिना हिस्सा उबलते तेल के बर्तन से जल गया था, जिससे उसका चेहरा विकृत हो गया था। तब से रूपा अपने दाहिने गाल को अपनी साड़ी के पर्दे के नीचे छिपाए रखती है। भयानक दुर्घटना के बावजूद रूपा धार्मिक बनी हुई है और प्रतिदिन गांव के मंदिर में जाती है, भजन और भक्ति गीत गाती है। राजीव एक तेजतर्रार इंजीनियर है जो एक बड़े बांध के संचालन की देखरेख करने के लिए गांव में आता है। उसे हर बदसूरत चीज से नफरत है। वह रूपा का प्यारा गाना सुनता है और उससे मिलता है, लेकिन उसका विकृत पक्ष नहीं देखता है और उससे प्यार करने लगता है। फिर वह उसके पिता से उससे शादी करने की अनुमति मांगता है। रूपा राजीव को धोखा नहीं देना चाहती क्योंकि वह उससे बहुत प्यार करती है और पहले उसके पिता से शादी के प्रस्ताव को अस्वीकार करने का अनुरोध करती है, लेकिन गांव के सभी लोग उससे अपना मन बदलने का अनुरोध करते हैं और इस तरह वह राजीव से शादी करने के लिए सहमत हो जाती है, ये सोचकर कि वह उसे उसकी शर्त के साथ स्वीकार कर सकता है क्योंकि उसने उससे सच्चा प्यार करने का दावा किया था। शादी के बाद राजीव को सच्चाई का पता चलता है और उसे लगता है कि उसके साथ धोखा हुआ है और उसे किसी और से शादी करने के लिए मजबूर किया गया है। उस समय वह रूपा को अस्वीकार कर देता है और उसे घर से बाहर निकाल देता है। राजीव दूसरी रूपा की तलाश में शादी की रात गांव में घूमता है।